नमस्कार, स्वागत है आपका NEWS नाइनटीन में। मैं पुलकित सक्सेना आप लोगों के साथ। आइए नजर डालते हैं खास खबरों की ओर। राजस्थान में पूरे प्रदेश में कांग्रेस की रैली का विरोध किया गया, साथ ही गहलोत और राहुल गांधी के पुतले भी जलाए गए। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा पूरे प्रांत में सभी जिला केंद्रों पर धौलपुर, सवाईमाधोपुर, सीकर, करौली आदि सभी केंद्रों पर प्रदर्शन किया गया और कॉलेज महाविद्यालय में भी पुतले जलाए गए। इसमें राजस्थान सरकार मुख्यमंत्री गहलोत के साथ ही सरकार ने जो वादे किए थे उन पर वह सत्ता में तो आ गए, लेकिन उन्होंने बाद में अभी तक कोई भी वादे पूरे नहीं किए। उनके द्वारा एक भी भर्ती अभी तक भी नहीं की गई। साथ ही युवाओं को ना ही बेरोजगार भत्ता दिया गया, ना ही छात्राओं को निःशुल्क शिक्षा दी गई। और इस रैली में भीड़ बढ़ाने के लिए सरकारी तंत्र का दुरुपयोग किया गया, जिसके कारण सभी कॉलेजों, कोचिंग संस्थानों, शिक्षण संस्थानों के साथ ही जो सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया गया। सरकारी कॉलेजों में टीचर्स को सी एल देकर बच्चों को बसों में भरकर लाने की दी गई थी जिम्मेदारी। साथ ही प्राइवेट कॉलेज, कोचिंग संस्थानों आदि में धमकी देकर बसों को भरकर लाने की भी जिम्मेदारी टीचर बच्चों को दी गई थी। टीचर बच्चों को प्रैक्टिकल में नंबर नहीं देंगे, ऐसी धमकी देकर रैली में लाया गया। जबरदस्ती रेल का नाम बेरोजगारी बता रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से लगातार दो महीने तक बेरोजगारों ने आंदोलन किए, छात्रा बहनें टंकी पर चढ़ी, लेकिन कांग्रेस की सरकार के एक बार भी मन नहीं पसीजा। एक साल में एक भर्ती भी नहीं पूरी की, जिसके कारण विद्यार्थी परिषद ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चेतावनी दी। और आज विद्यार्थी परिषद के सभी कार्यकर्ता राजस्थान विश्वविद्यालय के मुख्य द्वार पर एकत्रित हुए और जमकर गेट पर लगभग एक घंटे तक लगातार प्रदर्शन किया। विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ताओं को पुलिस द्वारा गिरफ्तार करके पहले मालवीय नगर थाना ले जाया गया, उसके बाद वहां से नागौर थाने में शाम को लेट तक छोड़ा गया। विद्यार्थी परिषद ने पहले भी इन विषयों को लेकर ज्ञापन दिया था और यदि युवाओं के साथ में गहलोत की सरकार द्वारा चलाया किया जाता तो विद्यार्थी परिषद विधानसभा का घेराव करेंगी। साथ ही सभी जिला केंद्रों से और कॉलेज संस्थानों से विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता एकजुट होकर इस कांग्रेस की सरकार का विरोध करेंगे। बारह में हुआ गौशाला का भूमि पूजन, साथ ही अब होगी गौ सेवा भी प्रारंभ। छिपाबड़ोद में कल ग्राम पंचायत पछाड़ के गांव गुलखेड़ी में महावीर नवयुवक मंडल गौशाला का भूमि पूजन नवनियुक्त सरपंच सरिता शर्मा के पति मूलचंद शर्मा ने किया। इसी बात को लेकर ग्रामीणों ने कहा कि सरपंच हो तो ऐसा क्या सट सट फैसला करता है, जो कि गांव गुलखेड़ी के ग्रामीणों ने पहले कभी नहीं सोचा होगा कि ऐसा विकास गुलखेड़ी गांव में भी होगा।
लेकिन शर्मा ने अभी तक पंचायत का चार्ज भी नहीं लिया और गांव गुलखेड़ी में गौशाला बनाने के लिए भूमि पूजन कर दिया। ग्रामीणों ने कहा कि अब ओगी गौ सेवा पहले भी कितने सरपंच चुनाव जीत चुके हैं, लेकिन पूर्व सरपंचों ने ऐसी गौ सेवा करने की कोई न सुध ली। आखिर ग्रामीणों ने बताया कि अब होगा पंचायत का विकास। इतने सालों में पहली बार सही सरपंच चुना गया। गौशाला भूमि पूजन होने पर ग्रामीणों के चेहरों पर छाई खुशी की लहर। शर्मा ने बताया कि अगर गांव में गौशाला बन जाएगी तो किसानों को अपनी फसल की चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। किसानों को रातों में खेती पर मवेशियों की रखवाली नहीं करनी पड़ेगी। शर्मा ने यह भी कहा कि जितने भी कार्य पंचायत में अधूरे पड़े हैं जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करेंगे। प्रतापनगर थाना क्षेत्र में एक मकान में चल रहा था देह-व्यापार का कार्य, महिला दलाल सहित तीन महिलाओं को किया गिरफ्तार। प्रतापनगर थाना क्षेत्र के पटेल नगर में स्थित एक मकान में पुलिस ने सेक्स रैकेट चलाने वाली महिला दलाल समेत तीन युवतियों को गिरफ्तार कर लिया। इन युवतियों ने डॉक्टर दिलीप कुमार गजवानी के मकान को किराए पर ले रखा था। वृत्ताधिकारी शहर भवन रणधीर सिंह ने बताया कि जिला पुलिस अधीक्षक हरेंद्र महावर के निर्देशन पर प्रतापनगर थानाधिकारी भजनलाल और अधीक्षक की स्पेशल टीम ने मंगलवार रात कार्रवाई के जरिए देह-व्यापार का खुलासा हुआ। टीम द्वारा पहले बोगस ग्राहक बनाकर भेजा गया, जिसने पाँच सौ रुपये महिला दलाल और पाँच सौ रुपये एक युवती को दिए। टीम वहीं क्षेत्र में मकान पर नजर बनाए हुए थी। बोगस ग्राहक ने मकान में अंदर जाकर टीम को इशारा किया। इशारा मिलते ही टीम ने दबिश दे दी। महिला दलाल और युवती से वृत्ताधिकारी शहर के हस्ताक्षर युक्त पाँच सौ पाँच सौ रुपए के दो नोट, बैंक की पासबुक, जरूरी कागजात सहित कई आपत्तिजनक सामग्री बरामद की गई। घर में दो अन्य युवतियां भी मिली जो देह-व्यापार में लिप्त पाई गईं। चारों महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया गया। महिला दलाल ने बताया कि डॉक्टर दिलीप कुमार गजवानी का मकान पिछले लंबे समय से किराए पर ले रखा था। पूछताछ में सामने आया कि महिला दलाल झारखंड की रहने वाली है और युवतियां मध्य प्रदेश के मंदसौर, उज्जैन और बिहार की रहने वाली है। वहीं आसपास के रहने वाले लोगों का कहना है कि डॉक्टर दिलीप कुमार गजवानी के मकान में लंबे समय से यह देह-व्यापार चल रहा था। सूत्रों की माने तो मकान में चल रहे देह-व्यापार की भनक डॉक्टर गजवानी को काफी समय से थी। हो सकता है डॉक्टर गजवानी भी देह-व्यापार में लिप्त हो या मोटे किराए के लालच में डॉक्टर ने मकान किराए पर दे रखा हो। पुलिस ने जनवरी माह में ही देह-व्यापार पर यह दूसरी कार्रवाई की है। आपको ज्ञात हो कि इससे पहले मांडल पुलिस ने सात जनवरी को मांडल थाना क्षेत्र में अजमेर रोड पर समन्वय कॉलोनी में एक विला पर छापा मारकर मुख्य आरोपी दलाल दंपति दुर्गेश गुर्जर समेत चार दलाल और चार ग्यारह युवतियों को गिरफ्तार किया था। वहीं पुलिस द्वारा लगातार हो रही कार्रवाई से देह-व्यापार के दलाल भूमिगत हो गए हैं।
अभी शाम को जरिए मुखबिर इतला मिली कि पटेल नगर में छः के इक्कीस मकान है, उसमें एक महिला दलाल है जो बाहर से लड़कियां बुला के और वो वेश्यावृत्ति करवाती है और ग्राहक वहाँ पे शाम के टाइम पहुँचते रहते हैं। इस पर हमने एक सिपाही भेज के वेरीफाई करवाया तो उस मकान की जो इतला थी वो सही प्रतीत हुई। इस पर एक बोगस ग्राहक हमने तैयार करके भिजवाया।
इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ नाइनटीन। नमस्कार।